प्रधान मंतरी के बयान के बाद उनिफॉर्म सिविल कोड पर सियासत तेज हो गई है इस वक्त हम लोग जामा मस्जिद इलाके में हैं और यहां आम मुसल्मानों से पूछेंगे कि आखिर वो क्या सोचते हैं उनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में एक देश एक कानून के बार कानून के बारे में सुना होगा प्रधान मंतरी नरेन मोदी कह रहे हैं कि युनिफॉर्म सिविल कोड आप लोग को पता है सर सुना तो है लेकिन अभी उसकी हमें जानकारी नहीं है किसके लिए ला रहा है उस वह हमारे लिए अच्छा रहेगा या बुरा रहेगा वो तो ज इस उसके लिए मुस्लिम्स के लिए नॉन मुस्लिम्स के लिए तो इसकी अभी हमें कोई जानकारी है नहीं एक बात प्रधान मंतरी ने कि आपने का कि उनिफॉर्म सिविल कोड प्रधान मंतरी ने यह भी का कि घर में दो कानून नहीं हो सकते उन्हों यह भी का कि लौ होता है शरिया कानून उसके अंदर हम अपने आप भी चाहते वे जो हैं फिर बदल नहीं कर सकते हैं अगर गौर्मिन्ट चाहीगी कि उसको बिल्कु खतम कर दें तो उसका तो हम विरोध करेंगे बिल्कु जी क्यूंके हमारा कुछ शरिया कानून ऐसा होता है कि वो एक आज से नहीं है वो हमारा शुरू से चला आ रहा है और ये जब पहले प्राइम मिनिस्टर जवारलाल नेरू साब बने तो इस चीज का उन्होंने आईन और कानून में भी है कि वह इनके इन चीज़ें क को ना छहडा जाए जितके अंदर के हमारे को अपना वोर मिठ है कि छीजिज तो कि जचन करते हैं क्या सुना है कि कानून लेके आरहे हैं आप लोगों में कोई गलत फहमी इससे पैदा होती है या कोई भड़काने का काम करता है ऐसा कुछ भी आपका नाम रह्मान पुरिशी रह्मान जी UCC के बारे में सुना है आप लोगों ने कैसे देख रहे हैं इसमें देखना क्या है भाई हम ये कहते हैं जो भगवान के दियेवे कानून है गीता के अंदर पुरान के अंदर बाइबल के अंदर वो एजिटिस हैं उसका दावाद सिबिल है और जितने भी मामने किनल है लैंड का है वो सब प्ynिद्देश में कोई उसने माने तो प्रधान मंत्री नरेन मोदी चाहिए एक घर में दो कानून नहीं होने चाहिए तो कैसे देखते हैं आप लोग सब्सक्राइं में दो चाहिए मैं मनिपूर्जंडर जा अगर देखा भी नहीं में दो कानून मना लखें लेकिन लेकिन जब वो ये कहते हैं कि uniform civil court जिसकी आप चर्चा भी कर रहें ते uniform civil court मुस्लिम समुदाय को में गलत फैमी फैलाने का काम उन्हें भरकाने काम विपक्ष की पार्टियां करती हैं आप लोग इसे समुदाय के लोग हैं कैसे देख रहे हैं क्या ऐसा होता है कोई हमें नहीं भरका रहा है और बिल्कुल सही है कि यह अच्छा नहीं हो रहा है आप किसी जे मजब में इंटरफिया करें या चीजी बात नहीं है क्योंकि आज तक हिंदुस्तान के अंदर एडॉप्शन नहीं का हमारे जितने भी पॉपर्टी के बटवारे होते हैं या कुछ होते हैं अप उसे ही खत्म करता है लेकिन यूसी से सिर्फ एक धर्म से जुड़ा नहीं है दूसरे धर्मों पर भी से भी जुड़ा है हो सकता उन पानू लागू करते हैं इनके आज मैं सब कुछ ये जो चाहिए वो कर सकते हैं इसमें हम क्या कर सकते हैं बताए हैं यह आपका नम मौहमद आमिल मौहमद साहब यूनिफॉर्म सिविल कोड एक देस एक कानून की चर्चा हो रही है आपने कुछ सुना है इस बारे मैं? पुछ नहीं इसमें कुछ दम है इसमें कुछ दम है इसमें कर सकता है तो आप लोग नहीं चाहते कि यह कानून है जी यह नहीं चाहते आपका नम? आलम आलम जी यूनिफॉर्म सिविल कोड की चर्चा चले आप लोग को जानकारी है एक देस एक कानून जी से कह रहे है आपका नम? पर आपका नम? राशिद राशिद जी यूनिफॉर्म सिविल कोड की बहुत चर्चा है आप जामा महजिद इलाके में रहते हैं आपने सुना है और क्या सुना है? देखो ये तो कानून गलत है, कानून हर मदब के एसाब से होना चाहिए, लेकिन ये जो सब एक मिला के एक कर देंगे तो ऐसे कानून नहीं तो जबले होंगे भी लेकिन प्रधान मंतरी कहते हैं कि मुसलिम समुधाय को बर्गलाने का काम, भढ़काने का काम विपक्च के दल करते हैं कप तो सभी करना है मुशल्मान तो सब के नाम पर मुसल्मान चड़ा समान का नाम ले लेता है वही तरक्की पाजाता है हमारे यह मुसल्मान का नाम लिया है वही तरक्की पाजया जैसे हैंingsي सारी रह्मान साब यूनिफॉर्म सिविल कोट के बारे में सुना है बिल्कुल सुना है क्या सुना है क्या समझते हैं सर यह जो है यह पॉलिटिकल यह जस्ट लाएं कि जिसे कहना चाहिए के लास्ट यह चल रहा है और इसके बाद इतनाव आने यह दस साल पहले भी यह आवाद परचा नहीं है ग्राफ पारडी कर लिए इनका गिरता जा रहा है इसके खौडिक उन्होंने क्या इंदु मुस्लिम से लोग फरिशान हो चुके तो अब एक नहीं चीज़ एक नया इशू जिसको उन्होंने अरेस किया है हमारे प्राइमनिस्टर साब बहुत बहुत समझद टार हैं तो और यह भी कह रहे हैं कि दस वे साल में फैसला हुआ तो यूनिफॉर्म सिविल कोड़ के बारे में वो कहते हैं कि एक घर में दो कानून नहीं होना चाहिए। परण है। रोज की लाई पर उसके अंदर मानें बादेए और मानते हैं मसले पर झाले को विबाद यह नहीं है। तो आपक्या समझदार नहीं हैं, हम को एक अनाज नहीं कहते हैं, जो करें लिपने बढ़क जाएंगे, आपका नम मुहमद शाकिर, मुहमद साथ क्या सुना है अपने पहले तो यह बता ही, यहीं सुना है कि अलेक्षन करीब आरहा है, अगले साल एलेक्षन हैं, अब पास एक यही आखरी मुद्धा बचा है, इसको लाके हम समाच को बाटके और अपना उल्लू सिधा करेंगे और हुकूमत बना लेंगे, लेकिन अभी का, आपने का कि हिंदु मुस्लिम अपने ही चल रहा है, हो गया, हिंदु मुस्लिम गाट नहीं चल रहा है, क्यों नहीं चल अगली आप पढ़ाईए हाना में जवाब दीजे मुझे, नहीं निकली ना, मिटिंग हुई उसके मिटिंग होने ते आपने ओल पार्टी मिटिंग बुलाएं, आज तक आपने यह नहीं कहा है कि किसके ओपर कोई अपील की जाए, आज तक प्राइमिनिस्टर ने करा कुछ साथ दिन से जल रहा है, साथ दिन, एक सो तीस लोग मर चुके हैं हिंदुस्तान के, मनीपूर के, अधारों लोग भेगा रहे हैं, कैम्पों के अंदर हैं, आप और कुछ कहना चाह रहे हैं, वही तो है, मतलब हिंदू-मुस्लिम नहीं चल रहा है, जी आप कुछ कह रहे है सबसे पहले तो आज हमारा तहवार का वक्त है, इद है, सबसे पहले हम अपने सब भारत वासियों को, सब हिंदुस्तान वासियों को, इद की बहुत-बहुत मुबारक बात देना चाहते हैं, और उसके बाद जैसे आपने पूछा, आपने कुछ सुना इस बारे में, तो हमन आप कहे रहे हैं कि भारतियों जन्ता पार्टी को बहुत सारी ऐसी पार्टी हैं, जो आज की तारिक में भी पच्छ में हैं, चाहिए आम आदमी पार्टी हो, शुसे ना, उद्धो ठाकरे हो, जेडी यू हो, वो लोग ने संधानतिक तोर पे मानते हैं कि हाँ, ये कानून ह लेकिन उन्होंने साथ में ये भी काया कि पहले आप सारे समाजों से बैट के डिबेट कीजिए, इसे भी कहा है ना, अगर आप डिबेट नहीं करेंगे, आप सारी बुद्धी जीएं से मिलिके बात नहीं करेंगे, और आप ये टिकलेर कर देंगे, कि हम ये कर रहें तो हर कम्यूनिटी हर मजभ अपनी अजाद है अपने मजभी रिवायत को निभाने के लिए और हमारा इंदुस्तान इतना बड़ा मुल्क जहां हर पचास सौ किलो मिटर के बाद जाती है कल्चर बदल जाता है तो आप यह कैसे सोच सकते हैं कि हम 140 करोड आद्मियों को एक ही लख कानून में इस बात करने कि हिंदु धर्म के कानून को थौपने की बात है यह यूसलिषी हिंदु धर्म को मुस्लिम धर्म को हिंदु throughout Kolo once नष्य लखे हर, उपनेया हे शालता है हो कानून होगा कि कैरला के हिंदू यह पॉलिटिकल एजेंडा है नाथिंग मौड इसे टोटल पॉलिटिकल एजेंडा क्यूंकि यह अलेक्शन यह उनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में क्या सुना है लागू होना चाहिए नहीं होना चाहिए सबको अपना-पना मजहब पर चलने का अधिकार है नहीं होना चाह क्योंकि हमले कानुन होना चाहिए और दूसरा झामन नहा कानुन दर्फिय बेट करेंगे क्या हो उसका जवाब देंगे क्या सब्सक्राइब करेंगे उसके पीम कहते हैं कि आप लोगों को भड़काने का काम विपक्ष की पार्टिया करती है। क्या सुना है। को दिक्कत होगी, कोई अपने तरीके से शादी नहीं कर सकता, आप अपने तरीके से रह नहीं सकता, जो भी है, एक्स, य, ज, उपने सब कोई परेशन नहीं है। लेकिन इस मसले पे आप लोगो कोई विपक्ष की पार्टिया कोई कि प्रधान मंतरी कहते हैं कि विपक्ष के दल भड़काते हैं मुस्लिम समुधाय को। इसा है? तो उसके बारे में मैं कोई ओपनियन में देंगा है। थैंक्य।